Education is the key to success जो हर जगह बताया जा रहा है और हर स्कूलों में भी ये लिखाया भी जा रहा है और पढ़ाया भी जा रहा है। क्यों हमेशा Jammu and Kashmir में स्कूलों पर और एजुकेशन डिपार्टमेंट पे दावे किए जा रहे हैं और इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि एजुकेशन सेक्टर की हालत बहुत ही खस्ता है। एजुकेशन सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिससे बच्चा भी आगे बढ़ता है, देश भी तरक्की करता है और बहुत ऊंचाइयों तक भी पहुंचता है। तो आज हम इसी तहत पे आज हम भागवा गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी में हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा बिल्डिंग, कितनी बड़ी बिल्डिंग बनाई गई है। बहुत सारी कोटेशनें लिखी गई है अंग्रेज़ी में, टीचर्स के लिए लिखा गया है, स्टूडेंट के लिए लिखा गया है, लेकिन अंदर से इसकी खस्ता हालत है। पिछले कई सालों से हमें ये खबर मिल रही थी मुकामी लोगों से कि इस स्कूल की खस्ता हालत है, कोई देखभाल नहीं हो रही है, सरकार कोई तवज्जो नहीं दे रही है। ये है क्लासरूम, ग्यारहवीं बारहवीं की क्लास है, ये एक मेडिकल स्ट्रीम की है और एक, एक आर्ट्स की है। तो आप देख सकते हैं ये पानी यहाँ से आ रहा है। ये एक क्लासरूम है। मैं कैमरामैन से गुजारिश करूँगा कि वो आपको साफ़ तौर पे दिखाए कि इस क्लास की क्या खस्ता हालत है। ऐसा लग रहा है कि हम यहाँ किसी क्लास में नहीं बैठे हैं, किसी नदी में आए हैं। कितनी खस्ता हालत है, हम कपड़े ख़राब हो रहे हैं, स्कूलों की किस तरह से देखभाल नहीं की जा रही है। ये जो स्कूल भविष्य बनाता है, लोगों को सुधारने में एक एजुकेशन सिस्टम होता है, उसको सुधारता है और बच्चों को ख़ास तौर पर गरीब लोगों को फराहम होती है ये सब ज़रूरी चीज़ें सरकार की तरफ से। आप देख सकते हैं कि कैसी खस्ता हालत है। ये मैं अपने कैमरामैन से गुजारिश करूंगा कि ये दीवार दिखाई जाए जो खुद अपनी बयान कर रही है कि किसी भी टाइम ये गिर सकती है अगर तेज़ बारिश पड़ी या तेज़ हवा आई तो। किस तरह से इन डेस्कों का ख्याल रखा जा रहा है, आप देख सकते हैं कितनी गंदगी है, किस तरह की सफाई रखी गई है। और भी और भी और भी कुछ क्लासेस का मैं आपको विजुअल दिखाना चाहूँगा। देखें कैसी खस्ती खस्ता हालत है। टाट बिछाए गए हैं, डेस्क फराहम नहीं है तो टाट बिछाए गए हैं। और सफाई देख सकते हैं आप कैसी है, परिंदों का गंदगी यहाँ पर है, किसी चीज़ की कमी नहीं है कि सब हर चीज़ की कमी दिखाई जा रही है यहाँ पर। किसी भी हाल में एजुकेशन सिस्टम को सुधारना सुधारना नहीं चाहते हैं यहाँ के लोग। तो आइए हम यहाँ से, यहाँ कुछ मुकामी लोग हैं उनसे बातचीत करते हैं कि क्या हालत है इस सिस्टम की और क्यों इस स्कूल की खस्ता हालत है। आपका नाम?
कुदरतुल्ला।
जनाब, आप हमें बताइए ये जो स्कूल है कब से बना है, हायर सेकेंडरी है और इसकी ये खस्ता हालत क्यों है?
ये बहुत अरसे से स्कूल बना है तो स्कूल की पोजीशन ये है कि जितने भी यहाँ डिपार्टमेंट जिनकी यहाँ नौकरी ज़िम्मेवारी है, उनके लिए लापरवाही की वजह से ये इतनी स्कूल की खस्ता हालत है।
तो आपने कभी सीओ डोडा या डिप्टी कमिश्नर डोडा से बात नहीं की, इसके बारे में शिकायत नहीं की?
कई कई दफ़ा हमें एम एल ए साहब से बाकियों से भी अर्ज़ की है कि भाई हमें बिल्डिंग दो, और एक दफ़ा यहाँ पर ठेकेदार आया और लाखों रुपया लेकर बिल्डिंग को प्लस कोई नीचे से क्रैक हो गया और आज तक उन्होंने कोई डिपार्टमेंट ने पीडब्ल्यूडी वालों ने पता नहीं लिया कि वो स्कूल का पैसा वो जो है बिल्डिंग बनी है या ना बनी है।
लगभग कितने बच्चे यहाँ पर पढ़ते होंगे, कितने कितने एरिया से लोग यहाँ पर आते हैं?
तकरीबन चार पाँच सौ बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, जिनमें लड़कियाँ भी हैं और यहाँ पर स्टाफ भी काफ़ी है, लेकिन यही लापरवाही है कि ये ये स्कूल के तरफ कोई तवज्जो नहीं देते हैं। जितने भी मुलाजिम हैं बस शाम को घर भागते हैं, पीछे नहीं देखते कोई दरवाज़ा खुला है या कोई या चोरी होगी या कोई सामान चोरा जाएगा। या।
और भी हम लोगों से बात करेंगे। आपका नाम?
महेंद्र सिंह है सर मेरा नाम।
महेंद्र जी, क्या कंडीशन है इस इस कंडीशन की जिम्मेवारी कौन लेता है और किस क्यों जिम्मेवार है सरकार इस कंडीशन पे?
सर सरकार तो ऊपर से कुछ बहुत बड़ा बोलती है कि हम बहुत दूर पहुंचा रहे हैं ज़ीरो पे, मतलब डिजिटल इंडिया, लेकिन सर आपने यहाँ देखा कि यहाँ ज़ीरो पे पीछे हमको ले गए। यहाँ बिल्डिंग थी, अब कोई बच्चा हम यहाँ स्कूल में नहीं भेजेंगे क्योंकि हालात ही ऐसी है कि हमें ख़तरा है कि बच्चों को अगर हम स्कूल में भेजेंगे तो ये बिल्डिंग गिर जाएगी, इसमें पानी पानी चल रहा। हमारी
कि, कि आपको क्या लगता है कितना ज़रूरी है एक पढ़ाई करना एक बच्चे के लिए और ख़ास तौर पर उस गरीब बच्चे के लिए जिसको बड़े बड़े स्कूलों में जाने के लिए पैसे नहीं है, सरकार उसको स्कूल दे रही है फ्री में, तो कितना ज़रूरी है और किस हद तक आप मानते हैं कि एजुकेशन?
एजुकेशन सर बहुत ज़रूरी है, लेकिन बदकिस्मती हमारी, हमने इससे पहले भी एडमिनिस्ट्रेशन के सामने ये बातें लाई इस स्कूल की बिल्डिंग के, मैंने कहा सर इसको नए सिरे से आप बनाएं जब तक बिल्डिंग, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन ने आज तक हमारी कोई आवाज़ नहीं सुनी। हम इनसे यही रिक्वेस्ट करेंगे कम से कम हम तो थक के रिटर्न में भी सब कुछ इस स्कूल के बारे में, लेकिन हमारी किसी ने नहीं, हमारी यही सर हमारी यही गुजारिश है कि पहली दफ़ा आज हमारे इस दूर दराज इलाके में Waqt India के मीडिया वाले यहाँ तशरीफ़ लाए, हम इनका बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। कम से कम ही ये हमारी आवाज़ एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुँचाएँ, हकीकत जो है क्या गवर्नर तक ही पहुँचे। हमारी चाहिए यही है कि हम बिल्डिंग नए सिरे से बनाई जाए ताकि हम बच्चे अपने ये स्कूल में भेज सकें। शुक्रिया।
तो आपने देखा कि किस तरह से लोगों का कहना है कि लापरवाही बरती जा रही है सरकार की तरफ से या डिपार्टमेंट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से। क्यों आज तक हमेशा से गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, एजुकेशन डिपार्टमेंट पे उंगली उठाई जा रही है और हमेशा एजुकेशन सिस्टम के ख़िलाफ़ बोला जा रहा है। क्या वजह है जो केंद्र सरकार की तरफ से तो बहुत पैसा आ रहा है एजुकेशन को सुधारने में, केंद्र सरकार की तरफ से बहुत सारी स्कीमें दी गई हैं, लेकिन क्यों ज़मीनी सतह पर हमेशा उन स्कीमों का दिखने को हमें मिलता नहीं है। जो यहाँ से पीएमओ है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, बहुत उनसे उम्मीदें रखते हैं यहाँ यहाँ के लोग, उनसे गुजारिश भी करते हैं कि और इस, वो इस इलाके के लोकल है और उनसे उम्मीद भी रख रहे हैं कि वो इस खस्ता हालत को सुधारें। जुड़ते रहे Waqt India के साथ। यावर खुड़वानी, डोडा।